अभी हम लोग ncert का एग्जांपल नंबर 2.12 करने वाले हैं class 11th physics का। इसमें क्वेश्चन ये कह रहा है कि टाइम पीरियड का ये फॉर्मूला है, ठीक है, और ये जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है ना जी, इस जी का एक्यूरेसी कितना है वो हमको फाइंड करना है, ठीक है। तो देखा जाए एरर जितना कम रहेगा उतना ज़्यादा ना एक्यूरेट कोई भी चीज़ आएगा। तो हमको पता करना है कि कम से कम जो एरर है जी में हो सकता है वो एरर कितना हो सकता है, वही हम लोग पता करेंगे। एरर का परसेंटेज इस जी में हम लोग फाइंड कर लेंगे, वही हम लोग को एक्यूरेसी बता देगा। तो अब देखो जरा सा क्या करते हैं, पहले तो लेंथ जो है, लेंथ कितना नाप करके आया है 20 सेंटीमीटर, और जब लेंथ को नाप रहे थे तब हम लोग क्या एक मिलीमीटर जो आ, का जो ये था रिजोल्यूशन था उससे नाप रहे थे। एक एक मिलीमीटर का जो रिजोल्यूशन है उससे नापते नापते हम लोग पूरा 20 सेंटीमीटर तक नापे हैं। तो जब एक मिलीमीटर का स्केल लेकर के, यानी कि लीस्ट काउंट मेरा कितना है वन मिलीमीटर, वन मिलीमीटर तक का बारीक चीज़ को हम लोग नाप सकते हैं, और नापते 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 पूरा 20 सेंटीमीटर का लंबाई नापे हैं। तो जब 20 सेंटीमीटर लंबाई नापे हैं 1 मिलीमीटर से, तो 1 मिलीमीटर का ही एरर हो सकता है इसमें, अधिक से अधिक या कम से कम। 1 मिलीमीटर का मतलब वन बाय टेन इतना सेंटीमीटर, यानी कि 0.1 सेंटीमीटर का। तो इसमें अधिक से अधिक अगर एरर जो होगा या कम से कम तो 0.1 सेंटीमीटर का होगा। तो एब्सोल्यूट एरर और ट्रू वैल्यू, इसी तरीके से ना लेंथ को लिखने का सही तरीका हुआ। अगर टाइम की बात करें अगर, तो टाइम आपको क्या है 90 सेकेंड है, और इसमें जब आप नाप रहे हो तो लीस्ट काउंट आपका क्या है सेकेंड ही है ना, तो उसमें एक सेकेंड का ही कम से कम या अधिक से अधिक एरर हो सकता है। तो इतना अब प्लस क्या एक सेकेंड, ये एब्सोल्यूट एरर हो सकता है, या इसमें चाहे तो इतना सेंटीमीटर तक का ही, यानी कि एक मिलीमीटर तक का ही इसमें एरर हो सकता है इस लंबाई को नापते समय। तो ये एरर, ये ट्रू वैल्यू है, ये एब्सोल्यूट एरर, वही true, true value, absolute error, true value. अब क्या काम करना है हमको कि जी में परसेंटेज एरर निकाल लेंगे, वही एक्यूरेसी को डिफाइन करेगा। हम जितना परसेंटेज एरर कम, वही लीस्ट परसेंटेज एरर ही मेरा एक्यूरेसी बताता है। अब यहाँ से देखो तो आप यहाँ से फार्मूला को अगर आप चाहो तो बना सकते हो, टी बराबर क्या two pi root under L by G है ना, तो यहाँ से देखो तो टी बाय टू पाई बराबर क्या root under L by G है ना, तो ये रूट इधर से इधर आएगा तो स्क्वायर चढ़ जाएगा, तो टी स्क्वायर बाय क्या फोर पाई स्क्वायर बराबर एल बाय जी। अब यहाँ से देखो तो जी को अगर इधर कर ले तो ये क्या हो जाएगा, ये उधर मल्टीप्लाई ये डिवाइड में आ जाएगा, तो L into four pi square और डिवाइडेड बाय इसको इधर और टी को इधर करेंगे, टी को स्क्वायर को इधर कर लिया। अब यहाँ पे देखो तो ये तो एक कांस्टेंट संख्या है, संख्या है तो इसका तो कोई डायमेंशन वेंशन होता नहीं है और इन सबसे कोई एक्यूरेसी वगैरह इस सब पे निर्भर नहीं करेगा। ये तो एकदम सिग्निफिकेंट फिगर संख्या जो है इसका तो इन्फिनाइट हो गया ना, प्योर नंबर नंबर है अगर तो। चलो इसको कहानी को ख़त्म करते हैं, सिर्फ हमको इसके और इसके डिपेंडेंस पे चर्चा करना पड़ेगा। तो अगर हमको इसका एब्सोल्यूट एरर चाहिए ना, एब्सोल्यूट एरर का परसेंटेज चाहिए तो कैसे निकालेंगे, इसका delta G by G into hundred से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमको परसेंटेज एरर जी में मिल जाएगा, यानी कि एब्सोल्यूट एरर जी का अब बटे क्या ट्रू वैल्यू अगर करे तो ये तो मेरा रिलेटिव एरर देता है, उसको हंड्रेड से गुना करने के बाद परसेंटेज एरर जी में मिल जाएगा बराबर। अब इसमें डिवाइड में है ना तो क्या रूल चलता है, पावर इंटू परसेंटेज। तो यहाँ पे पावर मेरा क्या है, एल की बात करें तो एल के ऊपर पावर क्या है वन। अब परसेंटेज एरर निकालना है तो पहले हमको रिलेटिव एरर लिखना पड़ेगा, delta L by L into क्या हंड्रेड कर देंगे तो परसेंटेज एरर इस, और फिर इसको जोड़ना पड़ेगा, इसका पावर इंटू परसेंटेज, पावर क्या है दो, इंटू परसेंटेज एरर निकालना है अगर तो पहले रिलेटिव एरर लिखो, डेल्टा टी बाय क्या टी इंटू हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका भी परसेंटेज एरर निकल जाएगा। ये हो जाएगा परसेंटेज एरर किसका, जी का, यही हमको क्या दे देगा, एक्यूरेसी बताएगा। ठीक है, तो अब यहाँ पर इसको देखो तो वन से तो गुना हो गया, इसमें तो कोई फर्क पड़ा नहीं। डेल्टा एल यानी कि एब्सोल्यूट एरर इन लेंथ कितना हो सकता था 0.1 बटे टोटल जो लेंथ है ट्रू वैल्यू वो कितना है 20 सेंटीमीटर, अब गुना क्या यहाँ 100 प्लस दो गुना टेम्परेचर का, टेम्परेचर बोलते हैं टाइम पीरियड का आ, जो एब्सोल्यूट एरर हो सकता है अधिक से अधिक उसमें कितना वन सेकेंड का, अब बटे टाइम पीरियड क्या है ट्रू वैल्यू उसका 90 सेकेंड, इसको 100 से मल्टीप्लाई कर दिए। अब इसको अगर कटाएंगे तो देखो तो जरा सा जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, ये 0.1 इंटू टेन मल्टीप्लाई होके क्या हो जाएगा वन, ये से मल्टीप्लाई होके वन, अब अब बाय क्या टू ऐसे रह जाएगा, प्लस यहाँ बात करो तो जीरो जीरो कैंसिल, दस गुना दो हो गया क्या बीस, अब बटे क्या नौ। तो यहाँ पर आप देखो तो परसेंटेज एरर अगर आपको जी में आए चाहिए, वही आपको एक्यूरेसी भी दे रहा है, तो इतना बटे इतना ये हो गया क्या जीरो पॉइंट फाइव प्लस देखो तो बीस बटे नौ ये कितना हो जाएगा नौ दूना अट्ठारह, ये हो गया टू पॉइंट टू, नहीं तो इन दोनों को आप ऐड करोगे तो ये हो जाएगा टू पॉइंट सेवन इतना परसेंट। लेकिन इसको हमको राउंड ऑफ करके लिखना पड़ेगा सिग्निफिकेंट फिगर के हिसाब से चलते हुए हम लोग को जो है आ, क्या कहते हैं एक डिजिट में आंसर देना है, इसलिए इसको राउंड ऑफ करके हम लोग अप्रॉक्स में थ्री परसेंट लिख देंगे। ठीक है, स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले सकते हो। चलो सर पसंद आया तो इसको लाइक कर लेना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना है। अच्छा एक बात और सुन लेना है ध्यान में, कि यही जो लीस्ट एरर जो है, जो एरर परसेंटेज एरर हम लोग जी में निकाले, वही एक्यूरेसी को मेरा डिफाइन करेगा। जितना कम से कम जो एरर होगा वही कम से कम एरर से ही हम लोग बताते हैं कि एक्यूरेसी का परसेंटेज, जितना एरर का परसेंटेज जितना कम उतना ही एक्यूरेसी ज़्यादा होगा, जितना एरर का परसेंटेज उतना ही एक्यूरेसी का भी परसेंटेज आएगा।